Hello and welcome friends. Tally में स्टूडेंट्स को लगता है कि जो लेटेस्ट वर्जन है टैली प्राइम, काम तो काफ़ी आसान हो गया है इसके आने से। ये देखिए ये टैली प्राइम है, यहाँ पर क्रिएट का मतलब होता है बनाना, ठीक है। तो यहाँ क्रिएट पे जाने पर हमें यहाँ पे मल्टीपल लेजर्स का ऑप्शन नहीं मिलता है, और जो कि टैली E R P nine में मिला करता था हमको, ऊपर ही हमें दिख जाता था मल्टीपल लेजर्स। तो यहाँ पर मल्टीपल लेजर्स मिलेगा कि नहीं मिलेगा, यहाँ पर डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पर अभी देखिए लेजर तो दिखाई पड़ रहा है। अगर आप लेजर पे जाते हैं तो आप सिंगल लेजर बना पाएंगे, मल्टीपल लेजर नहीं बना पाएंगे, ठीक है। बाहर आते हैं, ठीक है। यहाँ नीचे शो इनएक्टिव दिया हुआ है तो शो इनएक्टिव पे क्लिक कर देते हैं, दो बार माउस से क्लिक करते हैं। देखिए इसमें कहीं भी लेजर्स, मल्टीपल लेजर्स का ऑप्शन आ रहा है, नहीं आ रहा है। तो क्या करेंगे, कैसे बनेगा मल्टीपल लेजर? अब यहाँ से बाहर आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर तो हमें मल्टीपल लेजर नहीं दिख रहा है, लेकिन क्या अल्टर में दिखेगा? अल्टर पे चलते हैं, यहाँ पर शो मोर पे क्लिक करते हैं, लेजर तो दिख रहा है यहाँ पर, ये लेजर है, इस पर क्लिक करते हैं। ये लेज़र को अल्टर करने के लिए दे रहा है कि अगर इसमें कोई गलती हो गई हो तो आप चेंज कर लीजिए, ठीक है। तो लेज़र को अल्टर तो किया जा सकता है, क्या मल्टीपल लेज़र बनेगा? चलिए बाहर आते हैं। मल्टीपल लेज़र नहीं बनेगा इसमें ऐसा लगता है, लेकिन एक्चुअली मल्टीपल लेज़र बनेगा इसमें भी, ठीक है। कहाँ बनेगा? आप आ जाइए चार्ट ऑफ अकाउंट पे, ये चार्ट ऑफ अकाउंट पे आ गई। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर डबल क्लिक कीजिए और यहाँ पर जैसे डबल क्लिक करते हैं तो ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा। और अब हमें लेजर्स पे जाना है, तो ये लेजर्स पे आ गए, आ गए लेजर्स पे, ठीक है। और यहाँ पे दिया हुआ है मल्टी मास्टर्स, दिख रहा है, इस पर आपको चले जाना है। यहाँ पर मल्टी क्रिएट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, दिख रहा है। तो यहाँ पर जाने पर आप यहाँ से ये लेजर बना, ये बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही है ई आर पी नाइन के जैसे। ई आर पी नाइन में भी बिल्कुल ऐसी ही स्क्रीन आती थी, ठीक है। क्रेडिटर इसमें चूज कर लीजिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमें क्रेडिटर पार्टी का लेजर बनाना है और एक से अधिक बनाना है, तो सन्ड्री क्रेडिटर चूज कर लेते हैं। सन्ड्री क्रेडिटर का ग्रुप तो बनाने की जरूरत नहीं है, पहले से बना ही होता है तो पता ही है। तो यहाँ से सन्ड्री क्रेडिटर चूज कर लीजिए, ठीक है। अब पहले सन्ड्री क्रेडिटर पार्टी का नाम क्या है, जैसे मान लीजिए पहले सन्ड्री क्रेडिटर पार्टी का नाम है ए, ठीक है। तो ये ए दे दिया हमने, अंडर सन्ड्री क्रेडिटर चला ही गया। ओपनिंग बैलेंस क्या है अभी छोड़ते हैं। यहाँ पे दूसरी सन्ड्री क्रेडिटर पार्टी हमारी बी है, आ गया ग्रुप, ठीक है। तीसरी सन्ड्री क्रेडिटर पार्टी सी है, ठीक है, आ गया। चौथी सन्ड्री क्रेडिटर पार्टी डी है। तो यहाँ चार सन्ड्री क्रेडिटर पार्टियों के नाम हमने लिख लिए हैं, ठीक है। अब इनको कंट्रोल ए करके सेव कर देते हैं, ये सेव हो गया। अब यहाँ से बाहर आते हैं। जब भी हम परचेज में एंट्री पास करते हैं तो वह क्रेडिटर पार्टी की एंट्री आती है, आती है ना। अब देखिए यहाँ पर पेमेंट में हालांकि हम हैं, एफ नाइन प्रेस करके आते हैं परचेज में, तो यहाँ पर हमको देना होता है सप्लायर का इनवॉइस नंबर, है ना। ये दे दिया हमने, एंटर प्रेस किया, ये डेट आ जाएगा यहाँ पे एक जुलाई करते हैं, एक सात दो हज़ार बीस कर देते हैं, यही डेट रख लेते हैं। एंटर प्रेस करते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्रेडिटर पार्टी ए डाल दिया हमने, ठीक है। सारी डिटेल आ जाएगी जो भी डिटेल डालनी है, ठीक है। ये सब आ हो जाएगा। वैट वैट अगर चाहते हैं लगाना तो लगा लीजिएगा। यहाँ पर इस तरीके से आ जाएगा, इसको हम सेव भी कर लेंगे, ठीक है। कंट्रोल ए प्रेस करके इसको एक्सेप्ट करा लेंगे तो ये हो जाएगा। क्लियर है। अब मान लीजिए कि दूसरी सन्ड्री क्रेडिटर पार्टी की बात कर लेते हैं। यहाँ पे एक स्टॉक आइटम ले लेते हैं लैपटॉप, ठीक है। एक ले लेते हैं लैपटॉप और इसकी कीमत है पच्चीस हज़ार रुपये, तो यहाँ पच्चीस हज़ार रुपये दे देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया एक लैपटॉप की कीमत पच्चीस हज़ार। अभी कुछ लगाते नहीं है इसमें वैट वैट, अभी मल्टीपल लेजर्स की बात कर रहे हैं तो इसको समझ लेते हैं। तो एक हो गया ये, ठीक है। अब मान लीजिए कि दूसरी क्रेडिटर पार्टी क्या खरीदना चाहती है उसकी बात कर लेते हैं। तो देखिए सन्ड्री क्रेडिटर हमने चार बनाया था, एक ए बी सी डी पर आ जाते हैं डायरेक्टली। अब पहले ए लिखा था हमने, अब देखिए बी कर रहा हूं, यहाँ पे बी आ गया। एंटर प्रेस करते हैं, एंटर प्रेस करते हैं, इसको एक्सेप्ट वैक्सेप्ट करवा लीजिए, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए कोई और स्टॉक आइटम है लाइक टैबलेट्स, तो ये वन टैबलेट कर लेते हैं। कॉस्ट आ गई चौदह हज़ार, इसको एक्सेप्ट करा लीजिए, हो गया। यानी दोनों का यूज हमने किया, मल्टी लेजर हमने क्रिएट किया और उसका यूज भी कर रहे हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है। ये केवल वीडियो बना रहा हूँ मल्टी लेजर्स को क्रिएट करने के लिए, ऑप्शन इसमें दिखता नहीं है तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि इससे अच्छा तो ई आर पी नाइन था क्योंकि उसमें मल्टीपल लेजर दिखता था। नहीं, इसमें भी दिखेगा। कहाँ जाने पे दिखेगा? चार्ट ऑफ अकाउंट पे जाने पे दिखेगा, ठीक है। एंटर प्रेस करते हैं, यहाँ पर अब सी कर लेते हैं, तो ये सी यहाँ पे दिया हुआ है, सी ले लीजिए। इसी तरह से डी जितना बनाएंगे आप, जिस भी नाम से बनाएंगे वो सारे लेजर्स एक साथ शो कर जाएंगे, ठीक है। और ये मल्टी लेज़र हम क्रिएट करते हैं तो फ़ायदा इसका ये रहता है कि एक ही बार में बहुत एक ग्रुप के बहुत सारे लेजर्स आप आसानी के साथ बना सकते हैं। अगर आपको और भी ग्रुप्स की ज़रूरत है तो उसमें भी बना सकते हैं। तो एक से अधिक लेजर बनाने के लिए इसका यूज़ होता है, ठीक है ना, ओके।